जय हिंद, नमस्कार मेरे सेठ न्यूज़, स्वागत है आप सभी का ARMY ACADEMY यूट्यूब चैनल। लाडलो, आज का वीडियो स्पेशली आप सभी के लिए बहुत सारी गलतियां कर दी ssc gd फॉर्म भरने में आपने, जबकि कई बार मैं बताया था कि ssc gd में फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है और जिसका नुकसान आपको उठाना पड़ेगा, लेकिन उस समय आपकी बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है कि सर आप इतना क्यों बता रहे हैं, हमको सब पता है, ये पता है। अब आपको पता है फॉर्म रिजेक्ट होने वालों की संख्या आपके कानों में पड़ रही है, तब आप आपके कान खुल तो रहे हैं। हाँ, इंसान ठोकर खा के ज़्यादा अच्छे से सीखता है। लेकिन आज मैं आपको कुछ और ज़रूरी चीज़ें बता रहा हूँ, ध्यान रखना एग्जाम से पहले। ssc gd एग्जाम आप सभी को पता है कि नवंबर में शुरू हो जा रहा है, 16 नवंबर से। तो नवंबर यानी 16 नवंबर से आपका ये एग्जाम शुरू हो रहा है। उससे पहले बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको पहले से तैयार कर लेनी, नहीं तो आपको एग्जाम में अनुमति नहीं मिलेगी बैठने की, आप एग्जाम नहीं दे पाएंगे, गारंटी मेरी। अगर ये चीज़ें आपकी तैयार नहीं हुई फिर अंतिम समय में आप रहोगे, अंतिम समय में कुछ भी नहीं होगा, ध्यान रखना। जैसे कि ssc gd फॉर्म रिजेक्ट के समय मैंने बताया था कि आप बाद में पछताओगे, आज लोग पछता रहे हैं, बता भी रहे हैं। ऐसे मेरे खुद के अकेडमी में भी बहुत सारे कम से कम 4 बच्चे हो गए, 5 बच्चे जिनके फॉर्म रिजेक्ट हो गए, और हमने बताया कई बार लेकिन नहीं माने, वो घर से फॉर्म भर के आए हैं, लेकिन क्या करें। इसीलिए मैं अब जो चीज़ें बताने जा रहा हूँ ध्यान रखना इसका विशेष रूप से कि अगर आप ssc gd का पेपर देने जा रहे हो तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इनको अभी से तैयार कर लेना, नहीं तो आप एग्जाम नहीं दे पाएंगे, पहले बता रहा हूँ। जितने बच्चे हैं, मान लो आपका 16 नवंबर को आप सोचोगे कि एक महीना चलेगा, मेरा पता नहीं कब आएगा, अरे 16 नवंबर को आगे अंतिम समय में कुछ नहीं कर पाता इंसान और आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। इस बात के लिए विशेष ध्यान रखे लाड लो। अब 16 नवंबर से किसका होगा, पहले अल्फाबेट के आधार पर, जैसे पिछली बार फादर के अल्फाबेट के आधार पर हुआ था, जब हमारा हुआ था वो फादर के अल्फाबेट के आधार पर हुआ, हो सकता है इस बार भी वैसे हो, एग्जाम किसका पहले हो किसका बाद, लेकिन ये 100% नहीं है। लेकिन एक बात ध्यान रखिए, अब जरूरी क्या क्या चीज़ें हैं जो जरूरी है। सबसे इंपॉर्टेंट कि आपको कोरोना का टीका लगा होना चाहिए, कोरोना का फर्स्ट डोज। जिसने नहीं लगाया जल्दी से लगा ले। क्यों? अगर आप एग्जाम जैसे निकट आएगा उस समय लगाए, आपकी अगर तबीयत खराब होगी, आपको पता है कई बार कोरोना की टीके जैसे बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं या बहुत सारे ऐसे इंसान हैं जिनके 1 से 2 दिन 3 दिन तक फीवर रहती है। मान लो आप 15 नवंबर को लगाए, 16 को अगर आपका एग्जाम होगा तो आप फायदा नहीं होगा, आपका पूरा का पूरा शरीर डिसबैलेंस हो जाएगा। इसलिए अभी वक्त है, अभी लगाना है, 20 दिन पहले कम से कम कोरोना का टीका अभी से जिसने नहीं लगाया फर्स्ट डोज पक्का लगा लेना, ठीक है। फर्स्ट डोज लगा के उसका जो प्रूफ आता है वो प्रूफ भी आपको रखना ही है। अभी फर्स्ट डोज लगा के उसका जो प्रूफ आता है स्पेशली वो आपके पास में होना चाहिए 100%, ध्यान रखना। कईयों के मैसेज नहीं आता, कईयों के प्रूफ नहीं आता, तो वो बहुत मिस्टेक हो जाएगा। प्रूफ आपको अनिवार्य है, प्रूफ आपको रखना ही रखना है। पहला कोरोना का फर्स्ट डोज। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको ध्यान रखना, ssc gd में आपने जो फॉर्म भरा है तो वो भरा है ssc gd का 10th बेसिस पे। इस पे 10th बेसिस पे आपने फॉर्म भरा है, यानी 10th क्लास के बेसिस पे। तो 10th क्लास की मार्कशीट में जो आपका नाम है, आपको पता है उसी नाम की आईडी आप एग्जाम सेंटर पे लेके जाने वाले हो। तो बहुत सारे बच्चों के क्या है कि टेंथ क्लास की मार्कशीट में तो नाम है अलग, और उनका जो आधार कार्ड है या वोटर आईडी कार्ड है उनमें है नाम अलग। तो बेटा as it is tenth class के मार्कशीट के अनुसार आपके आधार कार्ड और वोटर आईडी कार्ड में आपका और आपके माता पिता का नाम सही करा लेना, अभी अपडेट करा देखने के लिए दे देना, नहीं तो अंतिम समय में अपडेट नहीं होगा। मान लो कभी तहसीलदार नहीं बैठेगा, कभी कोई नहीं बैठेगा, और फिर आपको समस्या का सामना करना पड़ सकता है। आधार कार्ड में अपडेट हो जाता है, टेंथ क्लास की मार्कशीट में चेंज नहीं होगा। इस बात का विशेष ध्यान रखें, एग्जाम से पहले आपकी आईडी कार्ड बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। दूसरी, एग्जाम के समय जब आपका admit card, आपको बता दूं जिस ईमेल पे आने वाला है, मेल आईडी का ध्यान रखें, आप अपनी ईमेल आईडी पर आपके एक लिंक जनरेट होगा, उससे आप अपना admit card डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपके पास में ईमेल आईडी आप भूल भी गए हो तो भी ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। डायरेक्ट इसकी ऑफिशियल जो वेबसाइट है उस पर आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर लगा के भी वो ईमेल आईडी चेक कर सकते हो, उसमें भी कोई शक नहीं है। ईमेल जो आपका admit card है वो चेक कर सकते हो और कौन से सेंटर पर आया। इंपॉर्टेंट चीज़ सुन लीजिए, जैसे ही आपको पता चले कि आपका इस जगह एग्जाम है, यानी पहले सब एग्जाम जब आपको पता चल जाए उसी समय आप यातायात की सुविधा कर लीजिए या रेलवे का टिकट कर लीजिए। अगर रेल से जाना पड़ रहा है तो उसी समय रेल का टिकट कर लीजिए, नहीं तो बहुत सारे ऐसी, बहुत बार ऐसा हुआ है, बहुत सारे बच्चों के साथ ऐसा हुआ है कि वो एग्जाम सेंटर तक नहीं पहुंच पाते हैं या डिले हो जाते हैं। आपको एक मिनट की भी छूट नहीं मिलेगी, ठीक है। ये बात है, जब अभी से इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप सभी को पता चल जाए, अंतिम समय बताएंगे आपको पता नहीं चलेगा। और ये टीका वाली बातें आपको, तो एक तो आप ये कर लेना, कोरोना का फर्स्ट डोज हंड्रेड परसेंट लगा लेना। दूसरा, ssc gd में जिस नाम से फॉर्म अप्लाई किया वो आधार कार्ड में वो करना। एक इंपॉर्टेंट चीज और ध्यान रखना लाड दूं, एग्जाम देने जाऊँ तो जो सिग्नेचर आपने फॉर्म भरते समय किया सेम ही सिग्नेचर आपको एग्जाम के टाइम करने। अगर आपने फॉर्म भरते समय जो सिग्नेचर किया उसको एक बार देख लीजिए, वही सिग्नेचर सेम आपको एग्जाम के समय करने हैं। एग्जाम के समय क्या क्या अलाउ रहेगा नहीं रहेगा ये साफ साफ आपके admit card पे लिखा रहेगा। उसके लिए आप बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि सर क्या क्या अलाउ रहेगा, क्या admit card जब आएगा उस पर सारी जानकारी होगी, लेकिन ये जानकारी नहीं होगी जो मैं बता रहा हूँ ये, इसकी वजह से फिर आपको एग्जाम सेंटर में तो ध्यान रखना, Aadhaar card, voter ID card या और भी आपके पास में जैसे पैन कार्ड की जरूरत नहीं है, Aadhaar card voter ID card को वैलिड माना जाएगा, तो उनको आप ठीक करा ले। अब ये से पूछेंगे सर मेरे जाति प्रमाण पत्र में गलत है, मूल निवास में गलत है, उनको यहाँ कोई नहीं पूछेगा। आप अपना आधार कार्ड या वोटर आईडी कार्ड में नाम सही करा ले ताकि जो एक वैलिड आईडी आपको वहां पर चाहिएगी उसके लिए ला, ठीक है। हो सकता है कि admit card पर आपको फोटो लगानी पड़े, फोटो भी कई बार लगानी, तो इस बार वो तो admit card जैसे आएगा आपको क्लियर हो जाएगा कि admit card पर फोटो लगानी है या नहीं लगानी। तो इन बातों का विशेष ध्यान रखें। साथ ही अब मैं आपको कुछ चीज़ें और बता देता हूँ कि अब जिन जिन बच्चों के admit स्टेटस रिपोर्ट में फॉर्म एक्सेप्ट आ रहे हैं, जिन जिन बच्चों के फॉर्म एक्सेप्ट आ रहे हैं वो स्पेशली ध्यान दे ला दो कि अगर आपका जाति, मूल निवास या E W S, O B C, S C, S T ये सर्टिफिकेट है, जहाँ पे भी आपने पहले फॉर्म अप्लाई कर रखे अभी तक आपके पास में नहीं पहुँचे या अभी तक आपके नहीं बने, तो इनको बेटा जल्दी से सही तरीके से करवा लीजिए, ठीक है। गलती के चक्कर में क्या होता है, कई बार फिजिकल के टाइम तक नहीं सुधर पाता, इसलिए अपने डॉक्यूमेंट सारे के सारे पहले ही कवर करके रखें। ध्यान रखना एग्जाम के लिए स्पेशली इनमें से कोई चीज़ नहीं चाहिएगी, आपकी आईडी card ही चाहिएगी, फोटो जरूर चाहिएगी वहाँ पर लगाने के लिए। तो हो सकता है कि आपके प्रवेश पत्र पर भी फोटो लगाई जाए, तो वो फोटो आपके होनी चाहिए और सेम होगी तो ज़्यादा बेटर रहेगा। सेम कैसी, जैसी आपने फॉर्म भरते समय लगाई है वो सेम होगी तो ज़्यादा बेटर रहेगा, अगर नहीं भी होगी तो भी आपको अलाउ कर दिया जाएगा, लेकिन अगर सेम होगी तो भी ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर वो admit card में आती है फोटो का ऑप्शन, तो हमारे समय में 2017 वाले एग्जाम में हमारे समय में हमको फोटो लगानी पड़ी थी, हो सकता है इस बार दे नहीं दे वो उनकी तरफ से, क्योंकि इस बार फोटो के साथ में डेट भी अटैच है, तो नहीं भी दे कोई ज़रूरी नहीं है आपकी शक्ल से, ठीक है। फिंगरप्रिंट का विशेष ध्यान रखना जब एग्जाम देने चाहोगे, स्पेशली बहुत सारे बच्चे को अभी भी फिंगरप्रिंट की वजह से रिजल्ट रुक रखा है, जो 2018 वाली वैकेंसी है उनका रुक रखा है बेटा अभी भी रिजल्ट। फिंगरप्रिंट का विशेष ध्यान रखना, जब भी आप उस मशीन पे फिंगरप्रिंट दो अपने हाथों को पूरा साफ करके अच्छे से उसका हाथों को पसीना वसीना पहुँच के कपड़े के रुमाल लेके जाना, पहुँच के फिर फिंगर लगाना, ठीक है, ताकि आपको फिंगरप्रिंट मिसमैच की वजह से फंसना ना पड़े। विथ हेल्ड की लिस्ट आती है, उसमें फिंगरप्रिंट मिसमैच वालों को रोक लिया जाता है। अभी आप एग्जाम के समय लगाओगे, फिर फिजिकल के समय, फिर मेडिकल के समय, तो तीनों टाइम आपका फिंगरप्रिंट मैच खाना चाहिए और आना चाहिए। अगर जिसका फिंगरप्रिंट नहीं आता, जैसे राशन की दुकान पर वो देखते हैं, तो वो अपने हाथों को अच्छे से धो ले और हो सके तो घर पर एक दो बार फिटकरी के पानी से हाथों को धो ले। उससे क्या होता है, हाथों की जो नमी है वो खत्म हो जाती है, तो जिनके हाथों में पसीना आता है वो खत्म हो जाता है। तो दो चार बार फिटकरी के पानी से धो ले और फिर फिंगरप्रिंट बिल्कुल साफ लगाना ताकि आपका रिजल्ट रुके ना, नहीं तो इसमें बहुत सारे बच्चे फंस जाते हैं फिंगरप्रिंट में, ध्यान रखना विशेष करके। लाडलो जो चीज़ें मैंने बताई इनका स्पेशली ध्यान रखना, आपको एग्जाम में दिक्कत ना हो इसके लिए। और भी कोई अपडेट रहेगी तो जल्दी मैं उस पर वीडियो बना के आपको आगाह करता रहूँगा लाडलो। जय हिंद, जय भारत।